नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे टेली लर्निंग का वीडियो नंबर थर्टीन, जिसमें हम सीखेंगे डे बुक। यानी आप अब यहाँ पे हमारे सारे ट्रांजैक्शंस ख़त्म हो जाते हैं, यानी हमने वन बाय वन जितने भी हमारे जो वाउचर्स थे उनमें ट्रांजैक्शन करना सीख लिया है, चाहे फिर वो सेल वाउचर हो, परचेज वाउचर हो, या फिर कैश के पेमेंट या रिसिप्ट से रिलेटेड वाउचर हो, और अगर कोई नहीं हो तो हमने जनरल वाउचर में उनकी एंट्रीज करना सीख लिया है। लेकिन जब हम उनकी एंट्रीज करते हैं उसके बाद वो कहीं ना कहीं जाकर के स्टोर हो जाते हैं, जिनकी रिपोर्ट हम आगे जाकर के देख सकते हैं। आज हम इन्हीं रिपोर्ट्स को देखने के में समझेंगे कि इन रिपोर्ट्स को हम कैसे देख सकते हैं और उनसे हम क्या-क्या चीज़ें एनालिसिस कर सकते हैं। उस रिपोर्ट में पहला नाम आता है डे बुक का। डे बुक में आप एक पर्टिकुलर डेट को हुए सारे ट्रांजेक्शन्स की डिटेल दे सकते हैं, चाहे फिर वो पेमेंट में हुआ हो, कैश में हुआ हो, पेमेंट हुआ हो, रिसिप्ट हुआ हो, सेल हुआ हो या परचेज हुआ हो। डे बुक में जाने के लिए शॉर्टकट की है, या तो आप गेटवे ऑफ टेली में के प्रेस करें या फिर डे बुक में जाकर के एंटर करें। यहाँ पे चूंकि हमारा एजुकेशन मोड था और हमने सारी एंट्रीज एक ही दिन की है, वो है दो अप्रैल, तो यहाँ पे आपको जितनी भी एंट्रीज दिख रही होगी वो दो अप्रैल की होगी। लेकिन आपको अलग-अलग डेट की यहाँ पे एंट्रीज दिख सकती है, जिसमें अब यहाँ पे आपको डेट सेलेक्ट करनी पड़ेगी। हो सकता है एक अप्रैल की कुछ डेट की एंट्रीज हो, हो सकता है तीन अप्रैल की कुछ एंट्रीज हो और दो अप्रैल की कुछ एंट्रीज हो। तो आपको डेट सेलेक्ट करने के लिए एफ टू की प्रेस करना होगा और यहाँ पे आपको वो डेट डालनी होगी जिस दिन की आप जनरल एंट्रीज या जितनी भी पर्टिकुलर एंट्रीज है वो देखना चाहते हैं। अब ये तो बात हो गई जब आपको किसी पर्टिकुलर डे की एंट्री देखनी है, लेकिन क्या हो जब आपको पूरे मंथ की या किसी पीरियड की एंट्रीज देखनी हो। ऐसे में आपको प्रेस करना होगा ऑल्ट एफ टू। जैसे ही आप ऑल्ट एफ टू करेंगे तो आपको एक डेट की रेंज सेलेक्ट करनी पड़ेगी फ्रॉम से लेकर के टू तक। अब आप उस रेंज में आने वाली हर एक जनरल एंट्रीज को देख सकते हैं। जब मैं आप बोल रहा हूँ जनरल एंट्रीज, इसका मतलब ये नहीं है कि केवल जनरल वाउचर में हुई एंट्रीज, ऑल एंट्रीज, ठीक है। तो सारी एंट्रीज आप यहाँ पे उस पीरियड का देख सकते हैं। यहाँ पे हम अभी इसी पीरियड को सिलेक्ट करके रख लेते हैं क्योंकि इस दिन के अलावा हमारे पास और कोई जनरल एंट्रीज है भी नहीं। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमारी ऑल एंट्रीज यहाँ पे आ गई। अब मान लीजिए जब आपने ये सारी एंट्रीज देखी, उसमें आपको वो लगा कि मुझे अब इसमें से केवल पेमेंट की एंट्री चाहिए या केवल रिसिप्ट की एंट्री चाहिए या फिर केवल परचेज वाउचर की एंट्री चाहिए और सेल वाउचर की एंट्री चाहिए, मुझे पर्टिकुलरली एक वाउचर की ही एंट्री चाहिए, बाकी वाउचर यहाँ से हट जाए। तो उसके लिए आप प्रेस करेंगे ऑल्ट प्लस एच। तो जैसे ही आप ऑल्ट एच प्रेस करेंगे या आपसे एक मिनट, सॉरी ऑल्ट प्लस बी आप प्रेस करेंगे और जैसे क्या हो रहा है ये, तो यहाँ पे अगर आपको मान लीजिए पहले समझते हैं कि अगर आपको कोई एंट्री यहाँ पे डिलीट करनी है तो आप उसके लिए प्रेस करेंगे ऑल्ट प्लस डी। जैसे मान लीजिए मुझे राजू की सेल्स की एंट्री डिलीट करनी है, या मुझे ये जो फर्नीचर की एंट्री है जगदीश को उसकी एंट्री मुझे डिलीट करनी है, तो आप प्रेस करेंगे ऑल्ट डी। जैसे आप ऑल्ट डी प्रेस करेंगे तो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा और आप अगर एंटर प्रेस कर देंगे तो ये एंट्री डिलीट हो जाएगी। आप देखेंगे यहाँ पे पहले दो एंट्री थी, अब उसके बदले में एक ही एंट्री रह गई। इसके बाद हम समझते हैं कि अगर मान लीजिए आप एक एक एंट्री को चेक करते जा रहे हैं और आप चाहते हैं कि जैसे जैसे मैं उसको चेक करता जाऊँ वो यहाँ से हाइड होती जाए, तो ऐसे में आपको अगर वो एंट्री हाइड करनी है तो आप प्रेस करेंगे alt R, sorry control R. जैसे ही आप कंट्रोल आर प्रेस करेंगे वो एंट्री हाइड हो जाएगी। जैसे मुझे ये अगर सीता को पेमेंट की एंट्री हाइड करनी है तो मैं दबाऊंगा, प्रेस करूंगा कंट्रोल आर, वो एंट्री हाइड हो जाएगी। उसके बाद अगर मुझे वापस से वो एंट्री जो मैंने हाइड की है वापस से लाना है तो मुझे कंट्रोल प्लस यू प्रेस करना पड़ेगा। तो मैं जैसे ही कंट्रोल यू प्रेस करूँगा जो मैंने लेटेस्ट हाइड की थी वो अनहाइड हो जाएगी और उसके बाद वापस कंट्रोल यू तो उसके पहले वाली अनहाइड हो जाएगी। तो इस तरीके से आप हाइड और अनहाइड कर सकते हो अपनी जो एंट्रीज है उनको चेक करने के लिए। उसके बाद अगर आपको इनका डिटेल व्यू देखना है, डिटेल व्यू यानी कि हमने कैश में किसको डेबिट किया या सीता में किसको क्रेडिट किया, एंड सॉरी सीता में हमने किसको हाँ क्रेडिट किया और राम जैन में हमने किसको डेबिट किया, ये सारी चीज़ें अगर आपको देखनी है तो उसके लिए डिटेल व्यू के लिए आपको दबाना पड़ेगा ऑल्ट प्लस ऑल्ट एफ फाइव। तो जैसे ही आप ऑल्ट एफ फाइव प्रेस करेंगे ये सारी चीज़ें डिटेल में आ जाएगी। जैसे आपने किस चीज़ को डेबिट किया और किस चीज़ को, जैसे यहाँ पे आया कि हमने फर्नीचर में फर्नीचर को डेबिट किया था तो हमने इन दो अकाउंट को क्रेडिट किया है, राजू को डेबिट किया है और इन तीन अकाउंट को क्रेडिट किया है, मोहन को डेबिट किया, परचेज को क्रेडिट, परचेज को डेबिट किया, मोहन को क्रेडिट किया है। तो ये आपको हर चीज़ दिख जाएगी। तो इस तरीके से आप इनको डिटेल व्यू में देख सकते हो। तो आपको आई होप आपको समझ में आया होगा कि डे बुक का मतलब क्या है और डे बुक से आप क्या चीज़ें रिपोर्ट कर सकते हो, रिपोर्ट में देख सकते हो डे बुक की। अब यहाँ पे मान लीजिए आपको इस पूरे रिपोर्ट को इंपोर्ट करना है इन एक्सेल, क्योंकि आप एक्सेल के मास्टर हो और आप वहाँ पे हर चीज़ें थोड़ा आसानी से कर सकते हो। तो यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन आता है, उस पर आप क्लिक करके इन सारे ट्रांजेक्शन्स या सारे मास्टर्स या फिर किसी भी चीज़ को डिटेल कर सकते हो। तो हम यहाँ पे मास्टर्स को इंपोर्ट करेंगे। अब यहाँ पे एक्सएमएल के बजाय हम यहाँ क्या डिटेल करना चाहेंगे, तो यहाँ पे ये तीन चार फोल्डर है, तो यहाँ पे आप जा करके इनको आ, जो है इंपोर्ट कर सकते हो। इंपोर्ट की कंप्लीट प्रोसीजर मैं किसी और वीडियो में समझाऊंगा, जहाँ पे आप इंपोर्ट किस तरीके से करेंगे वो मैं आपको यहाँ बताऊंगा। बट आज का वीडियो इतना ही रखते हैं। Thank you very much for listening us. Good day, good bye.